Hello students, welcome to the class. Previous video में हमने सेकंड चैप्टर का लास्ट सेकंड टॉपिक कवर कर लिया था। आज हम सेकंड चैप्टर का लास्ट टॉपिक कवर करने वाले हैं, जिसका ये जो टॉपिक है वो है equilibrium equilibrium of charged soap bubble. Equilibrium of charged soap bubble. तो स्टूडेंट्स हमें देखो क्या करना है, यहाँ पर हमने सोप बबल लिया है जिसको हमें चार्ज करना है। जैसे ही हमें सोप बबल को चार्ज करते हैं तो हमें उस चार्ज सोप बबल के लिए इक्विलिब्रियम कंडीशन निकालनी है। अब देखो यहाँ पर स्टूडेंट्स इक्विलिब्रियम कंडीशन का क्या मतलब है। मान लो हमने एक सोप बबल लिया है जिसको हमने पहले चार्ज नहीं किया है, तो सोप बबल के अंदर जो एयर रहती है उस एयर के कारण आउटवर्ड डायरेक्शन में, आउटसाइड जो डायरेक्शन है उसमें सोप बबल पर क्या लगेगा, एयर प्रेशर लगेगा और बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है। तो बाहर से अंदर की तरफ सोप बबल पर क्या लगेगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगता है। और तीसरा हमारे पास जो प्रेशर आता है वो सरफेस टेंशन की वजह से लगता है। तो इस तरह से हम जो दो तीन प्रेशर की बात कर रहे हैं उन सबका किस तरह से हम बैलेंस बनाएं कि वो जो सोप बबल है वो बर्स्ट ना हो, मतलब वो फूटे नहीं। तो इसके लिए एक हमें इक्विलिब्रियम कंडीशन निकालनी है। तो उस इक्विलिब्रियम कंडीशन का जो फॉर्मूला आता है वो क्या बताएगा कि उस चार्ज सोप बबल के लिए आ, वो एक ऐसी कंडीशन होगी कि उस कंडीशन में वो सोप बबल नहीं फूट पाता है और जैसे ही हम प्रेशर को एक्सेस में लेते हैं वो सोप बबल जो है वो फूट जाता है या फिर बर्स्ट हो जाता है। तो हमें यहाँ पर डिराइव करना है फॉर्मूला इक्विलिब्रियम कंडीशन का। तो वो कैसा कैसी कंडीशन होगी, वो प्रेशर के कंडीशन होगी। ओके, इसके बाद हमें आ, क्या करना है कि जिस सोप बबल को हमने यहाँ पे चार्ज किया है, तो जैसे ही हम सोप बबल को चार्ज देंगे उसके जो सरफेस है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्जेस आ जाएंगे। तो उस चार्ज का फॉर्मूला भी हमें निकालना है और उसके पहले हमें उस जो सोप बबल है उसके ऊपर सरफेस चार्ज डेंसिटी निकालनी है। तो तीन चीजें लेकर चल रहे हैं यहाँ पर, कौन कौन सी। सबसे पहले तो चार्ज सोप बबल के लिए हमें इक्विलिब्रियम कंडीशन निकालनी है। सेकेंड चीज हमें सरफेस चार्ज डेंसिटी निकालनी है, जिसके थ्रू हम थर्ड फॉर्मूला निकालेंगे कि जो हमने चार्ज सोप बबल को दिया है उसका क्या फॉर्मूला, क्या इक्वेशन यहाँ पर बन के आती है। तो तीन कंडीशन है यहाँ पर, इक्विलिब्रियम कंडीशन, सेकंड चीज हम लेते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी और थर्ड हम लेते हैं charge on a soap bubble. तो ये तीन कंडीशंस की हम यहाँ पर इस टॉपिक में बात करने वाले हैं।
तो सबसे पहले बच्चों हम समझते हैं कि सोप बबल जो है उसके ऊपर कौन-कौन से प्रेशर काम कर रहे हैं और वो इक्विलिब्रियम में क्या इक्वेशन डिराइव करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, ये सोप बबल है, ये अनचार्ज्ड सोप बबल हम लिख रहे हैं यहाँ पर, अनचार्ज्ड सोप बबल। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमने सबसे पहले लिया है, इसको हमने चार्ज नहीं किया है, ये अनचार्ज्ड सोप बबल है। अब इसके ऊपर क्या होगा, ये जैसे ही एक सोप बबल बनता है उसके अंदर कुछ एयर रहती है, उस एयर के कारण इसके सरफेस पे आउटसाइड डायरेक्शन में एक फोर्स क्रिएट होता है। तो उस फोर्स को हम क्या लिख लेंगे, इसकी डायरेक्शन होगी P, हम एयर प्रेशर लिख लेते हैं इसको, तो हमने लिख दिया है P air. तो ये क्या होगा, इस सोप बबल के अंदर जो एयर भरी हुई है उस एयर के कारण प्रेशर लगता है इसके सरफेस पे, वो आउटसाइड डायरेक्शन में लगता है। तो हमने क्या लिख दिया है, P air. तो ये हो गया हमारा एक प्रेशर। सेकंड प्रेशर की हम बात करें वो क्या होगा कि देखो स्टूडेंट्स, इस सोप बबल पर बाहर की एयर के कारण या फिर बाहर के एटमॉस्फेयर के कारण भी एक प्रेशर लगता है, जो कि क्या होगा, इसके इनसाइड डायरेक्शन में होगा। तो इस प्रेशर को हम लिख, लिख लेते हैं पी एटमॉस्फेयर। तो ये जो सेकंड हमारा जो प्रेशर आता है वो क्या है, पी एटमॉस्फेयर है। और एक चीज क्या होती है कि यहाँ पर इस सरफेस पर, इसके सरफेस टेंशन के कारण जो फोर्स लगता है उसकी डायरेक्शन क्या होती है, इसके अंदर की तरफ रहती है। तो इसको हम लिख देते हैं पी टी। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर बेसिकली हम तीन प्रेशर की बात कर रहे हैं। इस एयर के कारण जो कि सोप बबल के अंदर है, तो वो उस एयर के कारण जो प्रेशर अप्लाई होगा आउटसाइड वो क्या होगा, पी एयर। सेकंड हम लेते हैं पी एटमॉस्फेयर, जो कि एटमॉस्फेरिक, अ, प्रेशर है जो कि अप्लाई होगा सोप बबल पर इनसाइड। तो इस तरह से ये अप्लाई हो रहा है। थर्ड हम क्या लेते हैं, सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन के कारण जो प्रेशर अप्लाई हो रहा है वो उसकी डायरेक्शन क्या है, इस, अ, जो सोप बबल है उसकी तरफ आ रही है, उसके इनसाइड आ रही है। तो यहाँ पर बेसिकली हम तीन प्रेशर की बात की है हमने। तो अब क्या होगा स्टूडेंट्स, ये जो तीनों प्रेशर है वो बैलेंस कैसे होंगे, जब ये बाहर के दोनों प्रेशर जो है वो अंदर, वो दोनों प्लस होके, मान लो यहाँ पर हमने इस प्रेशर को प्लस कर दिया इसके साथ, तो ये दोनों का जो सम आएगा वो इस पी एयर के जब इक्वल होगा तब जो कंडीशन आएगी वो क्या होगी, इक्विलिब्रियम कंडीशन होगी, और उस कंडीशन में ये जो सोप बबल है वो बर्स्ट नहीं हो पाएगा, मतलब फूट नहीं पाएगा। तो हमें ये ही इक्विलिब्रियम कंडीशन निकालनी है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नेक्स्ट कंडीशन में हम बात करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, जो पी एयर था वो हम लिख लेते हैं, ये जो है वो किसके इक्वल होगा, P surface tension plus P atmospheric pressure. ठीक है स्टूडेंट्स, तो इससे क्या पता लगता है, अगर हम P air minus P atmospheric pressure की बात करें तो वो सरफेस टेंशन का प्रेशर आ जाता है। इसका मतलब क्या है कि पी एयर में से जब हम पी एटमॉस्फेरिक प्रेशर माइनस करते हैं तब जाके हमारे पास सरफेस टेंशन आता है, सरफेस टेंशन का जो प्रेशर है वो आता है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो पी एयर है वो ग्रेटर देन है किससे, पी एटमॉस्फेरिक से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सोप बबल के अंदर जो एयर भरी हुई है उस एयर के कारण जो सरफेस है उस पर जो प्रेशर लगता है वो ग्रेटर देन होगा पी एटमॉस्फेरिक से। जो बाहर की तरफ से जो प्रेशर अप्लाई होता है सोप बबल के सरफेस पे तो वो क्या होगा, कम होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा कम और एयर प्रेशर जो है वो क्या होगा, ग्रेटर देन होगा। ओके, तो यहाँ पर क्या होगा कि ये हम ये कंडीशन अप्लाई कर लेते हैं। अब हमें क्या देखना है स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें इस प्रेशर को निकालना है। तो इस, अ, टेंशनिक जो, अ, जो, अ, प्रेशर है उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो देखो स्टूडेंट्स, हम इसको एक हेमिस्फीयर से समझेंगे। मान लो ये हमारे पास क्या था, सोप बबल था। अगर इसका हेमिस्फीयर हम बनाएं तो वो इस तरह का बनेगा। यहाँ पर स्टूडेंट्स एक बात और ध्यान देनी है कि ये जो सरफेस है वो टू लेयर्स में रहता है या फिर टू सरफेसेस का, टू सरफेसेस हम यहाँ पर मान सकते हैं। तो सोप बबल के अंदर जब हम हेमिस्फीयर पढ़ते हैं ये चीज, तो इसमें हम क्या देखते हैं कि वहां पर दो लेयर है या फिर दो सरफेसेस हैं जिनके बीच में जो डिस्टेंस होगी वो बहुत ही कम होती है, न के बराबर होती है, उसको हम नेग्लिजिबल भी कर सकते हैं। लेकिन हम क्या मानते हैं कि यहाँ पर जो सरफेसेस होंगे वो कितने होंगे, वो दो सरफेसेस होंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अगर हम बात करें कि, अ, ये जो कंप्लीट सर्क्यूमफेरेंस है इसकी, तो सर्क्यूमफेरेंस कितनी आ जाएगी, परिधि की अगर बात करें टू पाई आर. अगर हम क्या ले रहे हैं, इसकी रेडियस स्मॉल are ले रहे हैं, तो इसकी जो सर्क्यूमफेरेंस होगी वो कितनी होगी, टू पाई आर होगी। और ये जो हमारे पास जो सरफेस है इसका, इस स्फेरिकल जो सरफेस हम मान रहे हैं, तो इसका जो एरिया होगा वो कितना होगा, पाई आर स्क्वायर होगा। हम यहाँ पे, अ, स्फीयर नहीं मान रहे हैं इसको, हम क्या मान रहे हैं, ओनली ये सरफेस देख रहे हैं, हेमिस्फीयर का ये जो सरफेस है ये देख रहे हैं, तो ये क्या होगा, पाई आर स्क्वायर होगा।
अब स्टूडेंट्स क्या करते हैं, एक तो हमारे पास जो फोर्स है वो कितना आता है, हमारे पास P का फॉर्मूला होता है F upon A। तो इस फोर्स की हम बात करें तो कितना आ जाएगा, P multiply में A आ जाएगा। तो एक तो फोर्स ये निकाल लेंगे, दूसरा फोर्स क्या होगा कि जब हम सरफेस टेंशन की बात करते हैं तो surface tension equals to F upon L, ये फॉर्मूला हम लिखते हैं। यहां से अगर F के फॉर्मूले की बात करें तो T multiply में L लिखेंगे। तो हमारे पास दो फोर्सेस हैं, कौन कौन से, एक तो है F equals to P A और दूसरा हमारे पास है F equals to T L। तो इन दोनों को हम इक्वल लिख देते हैं। इक्वल लिखने पर क्या करेंगे, P into A करेंगे, यहां पर करते हैं T into L। Okay students, तो P ये तो आ जाएगा हमारे पास प्रेशर। ये कौन सा प्रेशर है, जो कि एक्सेस में आ रहा है। एक्सेस का मतलब क्या है कि हमें ये पता है कि P air greater है किससे, P atmosphere से। तो P air में से जब हम P atmosphere minus करेंगे तो P access जो है वो निकल के आ जाएगा। वही प्रेशर हम यहाँ पर लिख रहे हैं। और यहाँ पे जो एरिया है उसको हम क्या मान रहे हैं, पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ एरिया आ जाएगा पाई आर स्क्वायर. ये सरफेस टेंशन है, मल्टीप्लाई एल। एल यहाँ पे देखो लेंथ जो है वो क्या बता रही है, यहाँ पे सर्कमफेरेंस को बता रही है, यानी इसकी परिधि वो कितनी होगी, टू पाई आर होगी। अब देखो स्टूडेंट्स, ये तो हमने फॉर्मूला ले लिया है एक फोर्स का। तो देखो स्टूडेंट्स दोनों ही फोर्स है। इस फोर्स का फॉर्मूला हमने लिखा है P into A और ये जो फोर्स है वो T into L में आ रहा है। हमने बात की थी कि यहाँ पे दो सरफेसेस हैं, दो लेयर्स होती है बिल्कुल पास पास में, तो इनके बीच की जो डिस्टेंस है उसको हम नेग्लिजिबल कर सकते हैं। लेकिन बेसिकली हम देखें तो यहाँ पे दो सरफेस की बात हो रही है, तो यहाँ पे जो फोर्स लगेगा वो कितना आ जाएगा, डबल आ जाएगा। तो ये जो फोर्स है जिसमें सरफेस टेंशन की बात हो रही है इसको कर देंगे हम डबल। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, इसको हम क्या लिख लेंगे, देखो पाई से पाई कैंसिल आउट, are से एक आर कैंसिल आउट, तो यहाँ पर P equals to two into two four, ये T आ रहा है, डिवाइड में ये स्मॉल r आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये जो हमारे पास फॉर्मूला आता है वो क्या है, P access का फॉर्मूला है, P excess equals to forty upon R। तो यहां तक बात आपको समझ में आती है। हमने क्या किया है, अभी तक हमने सोप बबल को चार्ज नहीं किया है। हम अनचार्ज सोप बबल की बात कर रहे हैं जिसके अंदर हम सबसे पहले दो प्रेशर की बात करते हैं। एक तो कौन सा प्रेशर है, एयर प्रेशर है, दूसरा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो जो एयर प्रेशर है वो ज़्यादा होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, तो उसमें से जब हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर माइनस करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, एक फॉर्मूला आता है जिसको हम बोलेंगे एक्सेस प्रेशर बोलेंगे। तो उसी एक्सेस प्रेशर को हमने इस तरह से ये डिराइव किया है। किस तरह से डिराइव किया, हमने दो फोर्सेस लिए हैं, दो फोर्सेस के दो अलग-अलग फॉर्मूले लिखे हैं हमने। कौन-कौन से, एक तो हमने प्रेशर के लिए लिखा है फोर्स का फॉर्मूला, वो क्या होगा, P into A। ये जो P है वो P access का काम करेगा यहाँ पे, और ये जो है वो क्या है, फोर्स का फॉर्मूला है टेंशन के फॉर्म में, सरफेस टेंशन के फॉर्म में। तो सरफेस टेंशन हमारे पास T है और ये जो L है वो क्या बता रहा है, कंप्लीट लेंथ को बता रहा है। तो कंप्लीट लेंथ क्या होगी यहाँ पर, ये होगी सर्कमफेरेंस टू पाई आर। तो यहाँ हम इसको अप्लाई करेंगे, then हमारे पास जो प्रेशर का फॉर्मूला आएगा वो क्या होगा, पी एक्सिस होगा। और इसी पी एक्सिस को हम क्या बोलते हैं, पी टी, मतलब सरफेस टेंशन भी, अ, का जो प्रेशर है वो भी लिख सकते हैं। तो हमारे पास क्या आता है इसका formula, four T upon small R. ये स्मॉल are क्या है, इस सोप बबल की रेडियस है। टी क्या है, इस सोप बबल पर, अ, जो सरफेस टेंशन है वो है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये फॉर्मूला हमें याद रखना है, क्या है, P axis equals to four T upon small R. Next हम क्या पढ़ते हैं कि हम इस सोप बबल को चार्ज करेंगे। तो जब हम इस सोप बबल को चार्ज करते हैं तो जैसे ही हम इसको चार्ज देंगे इसका जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज होगा। जस्ट इसके प्रीवियस वीडियो में हमने यही तो पढ़ा था कि कोई भी हम, अ, जो भी, अ, हम स्फेरिकल शेल वहाँ पे ली थी उसमें हमने वॉल्यूम इंक्रीज किया था। तो वॉल्यूम इंक्रीज कैसे हुआ, वहाँ पे चार्ज हमने दिया तभी तो वॉल्यूम इंक्रीज हुआ। तो जैसे ही इस, अ, इसको चा-, सोप बबल को हम चार्ज देंगे इसका वॉल्यूम इंक्रीज होगा। तो वहाँ पे एक और प्रेशर क्रिएट होता है, कौन सा, इलेक्ट्रिक प्रेशर, या फिर हम कह सकते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर। तो उसके क्रिएट होने से ये जो सोप बबल है वो टूटेगा, वो फूट जाएगा, बर्स्ट हो जाएगा। तो अब हम एक ऐसी कंडीशन निकालने वाले हैं कि वो जो प्रेशर है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर वो तो लगेगा ही लगेगा। क्यों? क्योंकि हमने वहां पे चार्ज, अ, उसको दिया है सोप बबल को, और चार्ज देने पर डेफिनेटली वॉल्यूम इंक्रीज होगा। वॉल्यूम इंक्रीज होने से वहां पे प्रेशर लगेगा, तो प्रेशर लग रहा है वो क्या है, इसकी कंपलसरी कंडीशन आ गई है कि वो होगा ही होगा। तो हम क्या करेंगे, उसको सोप बबल को फूटने से बचाने के लिए क्या करेंगे, हम एक इक्विलिब्रियम कंडीशन निकालेंगे। तो इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होगी वो देख लेते हैं।
देखो स्टूडेंट्स, हमने ये फॉर्मूला निकाला है पी एक्सिस का। पी एक्सिस इक्वल्स टू हमारे पास 40 अपॉन स्मॉल are आता है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये जो प्रेशर है इसकी जो डायरेक्शन होगी, सबसे पहले तो बात करनी है हमें कि ये जो प्रेशर है वो कौन सी डायरेक्शन में लगेगा, वो सोप के अंदर है या बाहर है, और डायरेक्शन बाहर की तरफ है या अंदर की तरफ है वो देख लेते हैं। देखो स्टूडेंट्स, हमने बात की थी कि एयर प्रेशर ज़्यादा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, तो जब हम माइनस करेंगे तो जो पी एक्सेस आएगा वो कौन सा पार्ट बचा है, वो बचा है एयर प्रेशर का। तो एयर प्रेशर क्या था जो कि सोप बबल के अंदर लग रहा था और उसके डायरेक्शन क्या थी, बाहर की तरफ थी। तो एक बार वापस हम डायग्राम बना के देख लेते हैं। ये हमने डायग्राम बनाया है सोप बबल का, और यहाँ पर देखो ये जो पी एक्सेस आता है उसकी डायरेक्शन होती है बाहर की तरफ। इस पी एक्सेस की डायरेक्शन क्या होती है, बाहर की तरफ होती है। अब हम क्या कर रहे हैं स्टूडेंट्स कि इस सोप बबल को हमने चार्ज किया है, तो जैसे ही हम इसको चार्ज करते हैं ये जो पॉजिटिव चार्ज है वो इसके सरफेस पे आ जाते हैं। जैसे ही ये चार्ज किया गया इसका वॉल्यूम क्या होता है, इंक्रीज होता है, और इस पर क्या लगता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगने के कारण ही क्या होगा, ये वॉल्यूम इंक्रीज होगा। यानी कि ये जो प्रेशर है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर वो कहाँ पे लग रहा है, वो सोप बबल के अंदर लग रहा है, लेकिन उसके डायरेक्शन क्या है, बाहर की तरफ है। ओके स्टूडेंट्स, तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये दोनों ही प्रेशर है, ये दोनों ही प्रेशर इस तरफ लग रहे हैं। तो इसको अगर हम प्लस करें कि हमने पी इलेक्ट्रोस्टो-, पी इलेक्ट्रोस्टैटिक हमने प्रेशर लिखा है, प्लस कर दिया हमने P excess pressure equals to 40 upon R. तो हमें कंडीशन कौन सी बनानी है, ये कंडीशन बनानी है। ये कंडीशन क्यों बनानी है स्टूडेंट्स, क्योंकि देखो इस कंडीशन तक हम क्या देखते हैं कि इस कंडीशन तक ये जो, अ, सोप बबल है वो बर्स्ट नहीं होता है। मतलब आगे भी अगर यही कंडीशन रहे तब तक क्या होगा कि ये जो सोप बबल है वो बर्स्ट नहीं होगा। और अब हमने क्या किया है, इसको चार्ज किया है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि हमें वैल्यू तो यही चाहिए, लेकिन यहाँ पे अब दो प्रेशर ऐड हो रहे हैं। पहले वैल्यू यही थी लेकिन प्रेशर क्या था, एक ही प्रेशर था। तो हमें अगर वैल्यू यही चाहिए और हमें ये भी पता है कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर होगा उसकी डेफिनेटली कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, तो यहाँ क्या करना है हमें, ये जो एक्सेस प्रेशर है वो क्या करना है, जीरो करना है। तो अगर एक्सेस प्रेशर जीरो हो जाए तो हम क्या लिख सकते हैं कि ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर होगा वो किसके इक्वल होगा, 40 अपॉन are के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ स्टूडेंट्स देखो हम क्या बात कर रहे हैं, ये कौन सा प्रेशर है, इलेक्ट्रिक प्रेशर है। ध्यान से समझना, सबसे पहले हमने जो सोप बबल लिया था वो अनचार्ज था, उस पे हमने एक्सेस प्रेशर की वैल्यू निकाली जो कि हमारी फर्स्ट कंडीशन आती है। इसके जस्ट बाद हमने क्या किया कि जो सोप बबल हमने लिया था उसको अब हम क्या कर रहे हैं, चार्ज कर रहे हैं। चार्ज करने से वॉल्यूम इंक्रीज होगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर वहां पे क्रिएट होगा, डेफिनेटली उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। तो यहाँ हम क्या लिखते हैं, दो प्रेशर अप्लाई हो रहे हैं। पहले कौन सा था, जो एक्सेस प्रेशर था वो किस फॉर्म में निकला था, वो एयर प्रेशर के फॉर्म में निकला था। वहां से कुछ एयर प्रेशर बच जाता है क्योंकि वो ग्रेटर देन होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। तो ये हमने लिख दिया, इसके डायरेक्शन क्या है, बाहर की तरफ है, और इलेक्ट्रोस्टैटिक जो प्रेशर है उसकी भी डायरेक्शन क्या होगी, बाहर की तरफ होगी, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। तो ये दो, दो प्रेशर काम कर रहे हैं और वैल्यू हमारी क्या होनी चाहिए, 40 अपॉन are ही होनी चाहिए, क्योंकि ये जो कंडीशन है वो इक्विलिब्रियम कंडीशन है। इस कंडीशन में ये जो सोप बबल है वो बर्स्ट नहीं होगा। तो वैल्यू हमें यही रखनी है और हमें ये भी पता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर की कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। इसका मतलब क्या है, ये जो एक्सेस प्रेशर है वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, और ये जीरो होते ही हमारे पास जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर है वो कितना आ जाता है, 40 अपॉन are आ जाता है। तो यहां पर हमने इलेक्ट्रिक प्रेशर निकाल लिया है 40 अपॉन are. अब हमने इसके प्रीवियस वीडियो में इलेक्ट्रिक प्रेशर का एक और फॉर्मूला डिराइव किया था। इलेक्ट्रिक प्रेशर के लिए हमने लिखा था one upon two epsilon naught E square, या फिर हम इसको क्या लिख सकते हैं, sigma square upon two epsilon naught. ये दोनों ही चीजें हम इसको लिख सकते हैं। कैसे, देखो सिग्मा की जगह हमने एक वैल्यू पुट की थी, तो सिग्मा की जगह जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो ये ही कंडीशन हमारी आएगी। दोनों फॉर्मूला इक्वल है, हम यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन क्योंकि यहाँ, यहाँ हमें क्या निकालना है, चार्ज निकालना है जो हमने सोप बबल को दिया है, और उस चार्ज को निकालने के लिए हमें Surface_charge_density चाहिए। तो Surface_charge_density कहाँ से आएगी, इसी फॉर्मूले से आएगी। तो हम प्रेशर का, ये जो इलेक्ट्रिक प्रेशर है इसका ये फॉर्मूला ना लिख के ये फॉर्मूला अप्लाई करें तो यहाँ पर डायरेक्ट हमें Surface_charge_density मिल जाती है। तो यहाँ हम क्या लिखने वाले स्टूडेंट्स, देखो ये जो प्रेशर है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर है, इसकी जगह हम अप्लाई करेंगे sigma square upon two epsilon naught, और ये किसके इक्वल हो गया, 40 अपॉन are के इक्वल हो गया।
ये तो हमने इक्विलिब्रियम कंडीशन की बात कर ली है, तीन चीजें हमें निकालनी है, equilibrium condition, then surface charge density जो इस फॉर्मूले से निकल जाएगी। जब surface charge density हमारे पास आ जाएगी then हम क्या निकालेंगे, चार्ज निकाल लेंगे जो कि सोप बबल को हमने दिया है। तो इसको निकालने के लिए देखो क्या करेंगे, ये सिग्मा स्क्वायर हमने यहाँ से निकाला है eight T epsilon naught upon small R, ये फॉर्मूला बन के आता है। और इसको हम क्या लिख लेंगे, जब स्क्वायर जो है इधर आके क्या हो जाएगा, ये रूट आ जाएगा eight T epsilon naught upon small R. तो स्टूडेंट्स देखो यहाँ पर हमने Surface_charge_density का फॉर्मूला डिराइव कर लिया है, eight T epsilon naught upon small R, इस पे रूट लग गया, ये आ गई हमारे पास Surface_charge_density। अब क्या करना है, देखो स्टूडेंट्स हमने सेकंड चैप्टर में जब हमने Surface_charge_density पढ़ी थी तो Surface_charge_density का फॉर्मूला हमने क्या लिखा था, sigma equals to Q upon S. तो स्टूडेंट्स हमारे पास जो Surface_charge_density वो कितनी आई है, root eight T epsilon naught upon small R, ये कंडीशन हमारे पास आ गई है। अब हम sigma equals to Q upon S की बात करें तो यहाँ से क्यू चार्ज जब निकालते हैं तो सिग्मा एस हमारे पास आता है। एस क्या है यहाँ पे, एरिया है, किसका, सोप बबल का। तो सोप बबल का जो एरिया है वो कितना होगा, फोर पाई आर स्क्वायर होगा। तो फोर पाई आर स्क्वायर हम यहाँ पे लिख देंगे। देखो स्टूडेंट जब हमने हेमिस्फीयर लिया था तो वहां पे सरफेस टेंशन काम आती है और सरफेस टेंशन में जो एरिया काम आएगा ना वहां पे, तो उसके, उसके, अ, रेस्पेक्ट में जो एरिया होगा वो किसी एक सरफेस का होगा। तो सरफेस के लिए जो एरिया है वो हम क्या लिखते हैं, ओनली पाई आर स्क्वायर लिखते हैं। यहाँ पर बात हो रही है कि कंप्लीट सोप बबल का जो एरिया है वो क्या होगा, तो वो तो क्या है, कंप्लीट वॉल्यूमेट्रिक, अ, चीज है, वो वॉल्यूमेट्रिक थिंग है। तो वॉल्यूमेट्रिक ऑब्जेक्ट के लिए हम क्या करते हैं, एरिया कितना लेते हैं, सोप बबल है क्योंकि वो क्या होता है कि स्फेरिकल फॉर्म में होता है, तो यहाँ पर हम उसका एरिया लिखेंगे four pi R square. Then हम क्या करते हैं, देखो स्टूडेंट्स क्यू इक्वल्स टू, यहाँ हम सिग्मा का ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं eight T epsilon naught upon small R और मल्टीप्लाई करते हैं इस एरिया से फोर पाई आर स्क्वायर. देखो ये चीज जरूर ध्यान रख लेना कि स्मॉल are हमने रेडियस ली है तो स्मॉल are ही लिखा जाएगा, अगर हमने कैपिटल आर रेडियस ली है तो कैपिटल आर आ जाएगा। अब क्या करते हैं स्टूडेंट्स, देखो यहाँ पर स्मॉल are है और इसको कैंसिल आउट करने के लिए क्या लेंगे, इस स्मॉल आर स्क्वायर को जब हम रूट में लेंगे तो आर की पावर कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। तो यहाँ लिख लेते हैं eight T epsilon naught R की पावर फोर, इसको जैसे ही हम बाहर लेते हैं आर स्क्वायर आ जाता है, तो आर स्क्वायर को अगर अंदर लेंगे रूट में तो कितना आ जाएगा, आर की पावर फोर, आर मल्टीप्लाई कर देंगे फोर पाई से।
यहाँ से आर से एक R cancel out, Q equals to four pi को हम यहाँ लिख लेते हैं। Then हमारे पास फॉर्मूला क्या आता है, eight T epsilon naught R cube. तो ये हमारे पास चार्ज का फॉर्मूला आता है, ये वो चार्ज है जो हमने सोप बबल को दिया है। तो स्टूडेंट्स एक बार फिर से हम इस टॉपिक को देख लेते हैं। टॉपिक क्या था कि हमें इक्विलिब्रियम कंडीशन निकालनी है एक चार्ज्ड सोप बबल पर। तो सबसे पहले हमने एक सोप बबल लिया जो कि अनचार्ज है, उस पर हमने तीन प्रेशर की बात की, एक तो पी एयर मतलब एयर प्रेशर, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बात की। तो जो एयर प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर है उससे ग्रेटर होगा। Then हमें माइनस करके क्या करना है, पी एक्सेस निकालना है। पी एक्सेस निकालने के लिए हमने दो फोर्सेस की बात की थी, एक तो प्रेशर के फॉर्म में और एक सरफेस टेंशन की फॉर्म में। जैसे ही हम उसको सॉल्व करते हैं हमारे पास पी एक्सेस का फॉर्मूला आ जाता है। तो पी एक्सेस वही होगा जो सरफेस टेंशन है, सरफेस टेंशन के कारण जो प्रेशर आएगा। इसके बाद हम क्या करते हैं कि उस प्रेशर को, जो प्रेशर हमारे पास आया है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर के इक्वल होगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर का जो फॉर्मूला है वो अप्लाई करेंगे, then वहां पे सरफेस चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला हमें मिल जाएगा। सरफेस चार्ज डेंसिटी से then हम क्या करते हैं, चार्ज का फॉर्मूला निकाल लेते हैं। तो चार्ज का फॉर्मूला हमारे पास कितना आता है, four pi root eight T epsilon naught R cube, ये फॉर्मूला हमारे पास आता है। तो इस तरह से इस टॉपिक में हमने तीन चीजें पढ़ी हैं। देखो स्टूडेंट्स, इसमें वन मार्क का क्वेश्चन भी आ सकता है, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, कि ओनली आपको इक्विलिब्रियम कंडीशन लिखनी है सोप बबल की, तो वो भी पूछी जा सकती है। या फिर इस पे कोई न्यूमेरिकल आ सकता है कि आपको सरफेस चार्ज डेंसिटी या फिर क्यू पूछा जा सकता है। इन दोनों ही फॉर्मूले का यूज करके एक न्यूमेरिकल आपके इसमें आ सकता है पेपर में। और हमने यहाँ पर तीनों चीज़ें पढ़ ली हैं, सरफेस चार्ज डेंसिटी ले ली है हमने, क्यू चार्ज ले लिया है, तो इसको डायरेक्ट भी याद रखना है आपको, और डेरिवेशन तो आपको आना ही चाहिए। तो यहाँ ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। कोई भी क्वेरीज एंड डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप दे सकते हो और हम उस पर आगे चर्चा कर सकते हैं, एक और हम वीडियो लेकर आ सकते हैं और न्यूमेरिकल सीरीज हम इसके बाद में देखते हैं या फिर हम नेक्स्ट चैप्टर पे जा चलते हैं। तब तक के लिए ये आप सारे डेरिवेशन करिए, इसको पढ़िए, कोई भी डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हो। तब तक के लिए बाय, नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।